हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Indian Construction Info चैनल में। उत्तर प्रदेश राज्य में पिछले कुछ वर्षों से हाईवेज इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क्स पर काफ़ी जोर दिया जा रहा है। Agra Lucknow expressway, Allahabad bypass expressway, Bundelkhand expressway, Delhi Meerut expressway, eastern peripheral expressway, Gorakhpur link expressway, Purvanchal expressway, Yamuna expressway etcetera के कंस्ट्रक्शन ने भारत देश में उत्तर प्रदेश राज्य को सबसे ज़्यादा एक्सप्रेसवेज वाला राज्य बना दिया है, जिससे आजकल उत्तर प्रदेश को एक्सप्रेसवे राज्य भी कहा जा रहा है। इस राज्य में अभी भी कुछ एक्सप्रेसवेज बनाने का काम जारी है और यूपी सरकार फिलहाल प्रदेश में और नए एक्सप्रेसवेज बनाने की तैयारी कर रही है। इसी कड़ी में जुड़ने जा रहा है उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा expressway, that is Ganga expressway, जिसका निर्माण कार्य प्रारंभ हो चुका है। दोस्तों, आज के इस स्पेशल वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे गंगा एक्सप्रेसवे की, जिसमें हम देखेंगे प्रोजेक्ट से जुड़ी तमाम इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, जिसमें शामिल हैं project cost, some technical details, route alignment, current status, total length, future expansion, land acquisition status, structures to be constructed, total number of packages, construction contractors, phase two of Ganga expressway etcetera. तो दोस्तों, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाएं। फ्रेंड्स, गंगा एक्सप्रेसवे एक six lane access control type expressway होगा, जिसका कंस्ट्रक्शन फेज वाइज किया जा रहा है। फर्स्ट फेज में गंगा एक्सप्रेसवे का कंस्ट्रक्शन मेरठ से प्रयागराज के बीच में किया जाना है। यह एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश राज्य के कुल बारह जिलों से होकर गुजरेगा, जिसमें मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ और प्रयागराज जिले शामिल हैं। गंगा एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई 594 किलोमीटर की होगी। इस सिक्स लेन एक्सप्रेसवे में प्रत्येक लेन 3.75 मीटर वाइड होगा और इसका पेवमेंट फ्लेक्सिबल टाइप होगा, जिसे आम भाषा में बिटुमिन टाइप रोड भी कहा जाता है। गंगा एक्सप्रेसवे का स्टार्टिंग पॉइंट मेरठ में होगा, जहां यह एक्सप्रेसवे बिजौली गांव में एग्जिस्टिंग एन एच थ्री से ट्रम्पेट इंटरचेंज के माध्यम से जुड़ेगा। वहीं इसका एंड पॉइंट प्रयागराज जिले के अंतर्गत जूदापुर बाईपास में होगा, जहां ये एक्सप्रेसवे ट्रम्पेट इंटरचेंज द्वारा एन एच नाइनटीन से जुड़ेगा। इस प्रोजेक्ट को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिससे भविष्य में सिक्स लेन एक्सप्रेसवे को बढ़ाकर एट लेन टाइप एक्सप्रेसवे में कन्वर्ट किया जा सके। इसके लिए इसमें 15 मीटर विड्थ का डिप्रेस्ड टाइप मीडियन प्रोवाइड किया गया है, जिस पर भविष्य में आसानी से एक्स्ट्रा टू लेन का कंस्ट्रक्शन हो सकता है। साथ ही इसमें मीडियन पोर्शन में ही यूटिलिटी डक्ट दिया गया है, जिसकी मदद से सभी यूटिलिटी से जुड़े एलिमेंट्स को बिना किसी समस्या के एक्सप्रेसवे के सेंटर से ही गुजारा जा सकेगा। इस एक्सप्रेसवे का राइट ऑफ वे या कहें आर को 120 मीटर्स का रखा गया है। ध्यान देने वाली बात यह है कि इस प्रोजेक्ट में जो भी काम हुआ है और भविष्य में जो भी कंस्ट्रक्शन वर्क होगा वह सभी एट लेन एक्सप्रेसवे के अकॉर्डिंग होगा। फर्क सिर्फ इतना रहेगा कि फिलहाल इसका पेवमेंट सिक्स लेन का होगा, जो कि फ्यूचर में एट लेन तक एक्सपैंड किया जा सकेगा। इस प्रोजेक्ट के लैंड एक्विजिशन को भी एट लेन एक्सप्रेसवे के अकॉर्डिंग किया गया है ताकि भविष्य में लेन एक्सटेंशन वर्क में किसी प्रकार की समस्या का सामना ना करना पड़े। और साथ ही इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत जितने भी स्ट्रक्चर्स होंगे उन्हें एट लेन वाइड एक्सप्रेसवे के अनुसार ही कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। इस एक्सप्रेसवे को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिससे इस पर वाहन 120 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से चल सकेंगे। साथ ही पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए गंगा एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट एरिया में बोथ साइड कुल 18 लाख 50,000 ट्रीज प्लांटेशन करने का भी प्रावधान है। बात करें अगर इस प्रोजेक्ट के लैंड एक्विजिशन के करंट प्रोग्रेस की, तो फिलहाल 93% ऑफ लैंड एक्विजिशन या भूमि अधिग्रहण का कार्य संपूर्ण हो चुका है। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत कुल 7,800 हेक्टेयर्स लैंड को एक्वायर किया जा रहा है और इस भूमि अधिग्रहण के कार्य में अप्रॉक्स 9,500 करोड़ रुपीस खर्च किए जा रहे हैं। इस एक्सप्रेसवे में कुल 7 railway overbridges, 14 major bridges, 126 minor bridges, 381 underpasses, 929 culverts, 28 flyovers, 8 diamond interchanges का कंस्ट्रक्शन होगा। इसके साथ ही गंगा रिवर पर 1 किलोमीटर लंबा और राम गंगा रिवर पर 720 मीटर्स लंबा ब्रिज का निर्माण भी किया जाएगा। इसके साथ ही टोटल 9 वे साइड एमेनिटीज और पब्लिक कन्वीनियंस सेंटर्स का भी निर्माण होगा। अब अगर बात करें टोल प्लाजास की, तो इस प्रोजेक्ट में कुल 17 स्थानों पर टोल प्लाजास लोकेटेड होंगे, जिनमें से दो मुख्य टोल प्लाजा होंगे जो कि स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट पे होंगे। इसके अलावा 15 टोल प्लाजास रैंप टाइप होंगे जो कि इंटरचेंजेस पर स्थित होंगे। इस एक्सप्रेसवे को फुल्ली एक्सेस कंट्रोल बनाने के लिए इसके दोनों ओर कंक्रीट वॉल्स के निर्माण का भी प्रावधान है। इसके बनने के बाद हाईवे पर पशुओं के आने की संभावना ऑलमोस्ट नहीं के बराबर रह जाएगी। गंगा एक्सप्रेसवे के अंतर्गत शाहजहांपुर में 3.5 किलोमीटर लंबा एयर स्ट्रिप अर्थात हवाई पट्टी के निर्माण का भी प्रावधान है। इस एयर स्ट्रिप का उपयोग किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में किया जा सकेगा और इस पर आसानी से बड़े से बड़ा लड़ाकू विमान लैंड कराया जा सकेगा। दोस्तों, गंगा एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट का फेज वन जो कि 594 किलोमीटर लंबा है और जो मेरठ से प्रयागराज तक जुड़ेगा, उसके निर्माण में कुल 36,230 करोड़ रुपीस खर्च किए जाएंगे और इस प्रोजेक्ट को public private partnership that is PPP model के अंतर्गत बनाया जाएगा। इस प्रोजेक्ट के detailed project report L N Malviya infra projects private limited and highway engineering consultant in partnership with Infratech civil solutions कंपनियों ने प्रिपेयर किया है। कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए गंगा एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट को फोर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें प्रत्येक ग्रुप में थ्री पैकेजेस होंगे।
इस प्रकार इस प्रोजेक्ट में टोटल 12 पैकेजेस होंगे। ग्रुप वन के कंस्ट्रक्शन वर्क का टेंडर आईआरबी इंफ्रा डेवलपर्स को अवार्ड हुआ है। वहीं ग्रुप टू, थ्री एंड फोर के कंस्ट्रक्शन का टेंडर अडानी एंटरप्राइजेस को प्राप्त हुआ है। वर्तमान में गंगा एक्सप्रेसवे का काम साइट पर प्रारंभ हो चुका है। इस प्रोजेक्ट को सबसे पहले वर्ष 2019 में कुंभ मेले में अनाउंस किया गया था। इस एक्सप्रेसवे की कंप्लीशन डेडलाइन वर्ष 2025 रखी गई है। दोस्तों, करंटली मेरठ से प्रयागराज की दूरी 770 किलोमीटर की है, जिसे पूरा करने में 12 से 13 घंटे का समय लग जाता है। लेकिन गंगा एक्सप्रेसवे फेज वन के निर्माण के बाद यह दूरी घटकर 594 किलोमीटर हो जाएगी और बेहतर हाई स्पीड हैंडलिंग रोड्स पर यात्रा करके इस दूरी को मात्र छह घंटे में पूरा किया जा सकेगा। वहीं अगर प्रयागराज से दिल्ली की बात करें तो यह दूरी भी मात्र सात घंटे में तय कर ली जाएगी। यह एक्सप्रेसवे कन्नौज और लखनऊ के बीच आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे को भी क्रॉस करेगा, जिससे यह क्लोवर लीफ टाइप इंटरसेक्शन से जुड़ेगा। दोस्तों, यह ग्रीनफील्ड गंगा एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश के जिन क्षेत्रों से होकर गुजरेगा वह सभी आर्थिक दृष्टि से काफी पिछड़े हुए हैं। सक्सेसफुल कंप्लीशन के बाद यह एक्सप्रेसवे इन एरियाज के साथ साथ उत्तर प्रदेश स्टेट के ओमनी डायरेक्शनल ग्रोथ में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इन्हीं फैक्ट्स को मद्देनजर रखते हुए यूपी सरकार गंगा एक्सप्रेसवे के आसपास के क्षेत्रों में इंडस्ट्रियल टाउनशिप के डेवलपमेंट का भी काम कर रही है। अब अगर बात करें Phase 2 की, तो इस प्रोजेक्ट के दूसरे चरण में इस एक्सप्रेसवे को प्रयागराज से बलिया तक वया वाराणसी और मेरठ से यूपी उत्तराखंड बॉर्डर तक अर्थात मेरठ से हरिद्वार तक एक्सटेंड किया जाएगा। फिलहाल गंगा एक्सप्रेसवे Phase 2 के detailed project report that is DPR का काम करना बाकी है। टेंटेटिवली प्रयागराज से बलिया तक 314 किलोमीटर और मेरठ से हरिद्वार तक, जिसे टिगरी से यूपी उत्तराखंड बॉर्डर सेक्शन भी कहा जाता है, इनके बीच 110 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे का निर्माण होगा। इन सभी सेक्शंस को मिलाकर गंगा एक्सप्रेसवे फेज वन और Phase 2 की टोटल लंबाई 1018 किलोमीटर की हो जाएगी। दोस्तों, एक और इन्फॉर्मेशन यह भी है कि गंगा एक्सप्रेसवे को recently constructed Delhi Meerut expressway से जोड़ने के लिए eight lane link expressway project को भी प्रपोज किया गया था, जिसे सरकार द्वारा मंजूरी भी प्राप्त हो चुकी है। तो दोस्तों, यह थी कंप्लीट इंफॉर्मेशन गंगा एक्सप्रेसवे के बारे में। आशा करता हूं आपको यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा इस प्रोजेक्ट से जुड़े अपने विचार comment सेक्शन में ज़रूर व्यक्त करें। धन्यवाद।